Welcome to Mastermind Of Gk. एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है Mastermind Of Gk में। फ्रेंड्स, अभी हम लोग सीएसबीसी के ऑफिशियल वेबसाइट पे हैं और आप लोग के लिए खुशखबरी लेकर आया हूं फ्रेंड्स कि आपका bihar police में आपका जो होता है मद्य निषेध विभाग, प्रोहिबिशन डिपार्टमेंट, उससे आपको कुछ New vacancy आज की डेट में कुछ देर पहले आया है। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए आपका ऑफिशियल वेबसाइट पे है और बिल्कुल ये आपके vacancy आई है। तो यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर कि आपका प्रोहिबिशन डिपार्टमेंट यहाँ पर क्लिक करना है। ठीक है, ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के यहाँ पर करिएगा फ्रेंड्स, तो देखिए आपका आज की डेट में नोटिफिकेशन आपको दिखाएगा। ठीक है, देख सकते हैं फ्रेंड्स आप 17 तारीख की डेट में आपका यहाँ पर स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है आपका एडवर्टाइजमेंट नंबर इतना जीरो दो ऑब्लिक दो हज़ार इक्कीस, selection of prohibition constable in prohibition excise and registration department. ठीक है, यानी एक्साइज एंड रजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट से आपको New vacancy आई हुई है। तो इस vacancy के बारे में हम लोग फ्रेंड्स पूरा डिटेल देखेंगे, इसका नोटिफिकेशन में क्या-क्या है, कौन आदमी भर सकते हैं, इसकी योग्यता क्या है, सिलेबस क्या है, तो इसके बारे में डिटेल देखेंगे फ्रेंड्स। और इसका फॉर्म कब से फिलअप होगा, ये सब डिटेल देखेंगे। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। जो चैनल चैनल पर पहली बार विजिट करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबा दी-, दबा दीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए देखते हैं इसका नोटिफिकेशन में क्या-क्या आया है, इसके बारे में डिटेल जानते हैं। ठीक है, हाँ फ्रेंड्स, तो देखिए आपका यहाँ पर खुल गया है पीडीएफ नोटिफिकेशन में क्या है, इसके बारे में डिटेल देख लीजिएगा। तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ केंद्रीय चयन पार्षद सिपाही, आपका एड्रेस दिया हुआ है, मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंधन विभाग। ठीक है, उत्पाद एवं निबंधन विभाग में मद्य निषेध सिपाही के रिक्त पदों पर भारतीय उम्मीदवार की सीधी नियुक्ति हेतु विज्ञापन। ऑनलाइन आवेदन प्राप्ति की अंतिम तिथि 18/1/2022, यानी कि अठारह एक अठारह जनवरी तक इसका अंतिम तिथि है। ठीक है, डेट याद रखिएगा फ्रेंड्स कब है, तो अठारह एक यानी अठारह जनवरी का इसका अंतिम तिथि है। अब देखते हैं फ्रेंड्स इसको कितने पोस्ट पे ये vacancy आई हुई है। आप यहाँ पर देख सकते हैं मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंधन विभाग में मद्य निषेध सिपाही पद पर, जिसका वेतन लेवल आपका इतना है 21,700 से आपका 53 है, अच्छा खासा सैलरी है। कि रिक्तियों की संख्या 365, मात्र कितना फ्रेंड्स, तो 365 पदों के लिए ये vacancy आई है। ठीक है, कितना याद रखिए 365 के लिए। अब देखिए कहता है इन पदों पर नियुक्ति हेतु विज्ञापन संख्या इतना यहाँ जारी किया जा रहा है। ऑनलाइन आवेदन भरने की प्रक्रिया 19/12/2021 से प्रारंभ होगी। आज कितना तारीख है फ्रेंड्स, 17 तारीख है और 19 तारीख से आपको ये फॉर्म फिलअप होगा। और डिटेल देखिए फ्रेंड्स, थोड़ा वक्त देखिए दीजिएगा।
मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंधन विभाग में मद्य निषेध सिपाही पद पर चयन हेतु राज्य सरकार द्वारा आपका ये सब डिटेल दिया हुआ है। ये सब अभी पढ़ने की जरूरत नहीं फ्रेंड्स, टाइम इसमें थी होगा। तो ये वैकेंसी आई हुई है फ्रेंड्स आपका कितना तीन सौ पैंसठ पदों के लिए, और इसको आप भर सकते हैं कब से, तो उन्नीस तारीख से भर सकते हैं और अंतिम तिथि है जो आपका अठारह जनवरी इसका दो हज़ार बाईस लास्ट डेट है। चलिए अब देखिए मेन मेन पॉइंट पढ़ लेते हैं फ्रेंड्स, समझ गए होंगे वैकेंसी आई हुई है। अब देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है फ्रेंड्स, मद्य निषेध सिपाही के पद पर नियुक्ति हेतु आवेदन के लिए पात्र पात्रता, ये देखना बहुत जरूरी है, कौन ये भर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स इसमें आपका महिला और पुरुष दोनों के लिए है। भारतीय नागरिक होना अनिवार्य है, पुरुष महिला एवं थर्ड जेंडर आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा में है अभ्यर्थियों की शैक्षणिक योग्यता रखा गया है, तो मद्य निषेध सिपाही के पद के लिए शैक्षणिक अर्हता दिनांक एक एक इतना तक इंटरमीडिएट उत्तीर्ण अथवा बिहार राज्य सरकार के मदरसा बोर्ड द्वारा निर्गत मौलवी प्रमाण पत्र अथवा बिहार राज्य के संस्कृत बोर्ड द्वारा निर्गत शास्त्री अंग्रेजी सहित अथवा आचार्य अंग्रेजी रहित प्रमाण पत्र अथवा राज्य सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त समकक्ष शैक्षणिक अर्हता होगी। यानी कि आपका ये वैकेंसी जो आई हुई है फ्रेंड्स कितना, तो टेन प्लस टू पे है, ठीक है। बारहवीं जो पास है वही यहाँ पर लिखा हुआ है फ्रेंड्स आपका एक एक दो हज़ार इक्कीस तक इंटरमीडिएट टेन प्लस टू उत्तीर्ण अनिवार्य है या उसके समकक्ष। यानी ये जो वैकेंसी आई हुई है बारहवीं कक्षा के स्टूडेंट इसको जो भर सकते हैं, बारहवीं जो पास है और इनका उम्र अठारह साल हो गया होगा फ्रेंड्स तो वो भर सकते हैं। तो ये जो वैकेंसी आई हुई कि, कि आपका टेन प्लस टू पे है। अगला है फ्रेंड्स आपका अभ्यर्थी की उम्र दिनांक एक एक इक्कीस को मैट्रिक अथवा समकक्ष प्रमाण पत्र के अनुसार निम्न होगी, ठीक है। यानी आपका जो आयु की काउंटिंग की जाएगी, गणना की जाएगी आपका एक एक दो हज़ार इक्कीस को मैट्रिक अथवा समकक्ष प्रमाण पत्र यानी कि एक एक दो हज़ार इक्कीस तक के समकक्ष होगा, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए कह रहा है आपका कि सामान्य जो है अनारक्षित है यानी जनरल लोग है, पुरुष एवं महिला के लिए न्यूनतम है जो अठारह वर्ष और अधिकतम है जो पच्चीस वर्ष। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जो जनरल है फ्रेंड्स, जनरल में जो आते हैं उनको मिनिमम कितना अठारह तो पता ही है फ्रेंड्स, अधिकतम उनको कितना पच्चीस साल, जिनका छब्बीस साल हो जाएगा फ्रेंड्स वो नहीं भर सकते हैं। और काउंट कब क्या किया जाएगा, अभ्यर्थी की उम्र दिनांक एक एक दो हज़ार इक्कीस को मैट्रिक या समकक्ष प्रमाण पत्र के अनुसार मिलान करना होगा। दूसरा पिछड़ा वर्ग के लिए फ्रेंड्स तो उनको न्यूनतम अठारह साल है और अधिकतम सत्ताईस वर्ष, यानी दो साल को उनको ग्रेस दिया गया, दो साल की ओबीसी वाला को छूट दिया गया है। पिछड़ा अत्यंत पिछड़ा एससी और एसटी कैटेगरी के लिए उनको मिनिमम अठारह और उनको तीन साल का छूट दिया गया, अट्ठाईस वर्ष जिनका वो भर सकते हैं। आगे फ्रेंड्स अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति कोटि पुरुषों महिलाओं तथा थर्ड जेंडर अभ्यर्थियों के लिए अठारह और उम्र सीमा है जो तीस है। नहीं फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर यहाँ पर आपका था अनुसूचित पिछड़ा वर्ग अत्यंत पिछड़ा वर्ग कोटि के लिए, पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा कोटि पुरुषों के लिए न्यूनतम आयु अठारह से सत्ताईस रखा गया फ्रेंड्स। यहाँ पर पिछड़ा वर्ग अत्यंत पिछड़ा वर्ग कोटि महिलाओं के लिए, सॉरी ये महिलाओं के लिए अठारह वर्ष और अधिकतम कितना है, अट्ठाईस वर्ष है। फिर अनुसूचित जनजाति एवं अनुसूचित जनजाति पुरुष महिला अथर्व सभी के लिए है जो अधिकतम है जो तीस वर्ष है। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर देख लीजिएगा उनके लिए तीस वर्ष रखा गया। तो ये आपका उम्र के कटे हो गया फ्रेंड्स आपका। आगे है फ्रेंड्स आपका कि बिहार के सरकारी सेवकों द्वारा उच्चतर वेतनमान की सेवा श्रम में जाने के लिए प्रतियोगिता परीक्षा में भाग लेने हेतु अधिकतम आयु सीमा में पाँच वर्ष की छूट दी जाएगी, जिन्होंने नियमित सेवा में न्यूनतम तीन वर्ष की अवधि पूरी कर ली हो। यानी बिहार के सरकारी सेवकों द्वारा उच्चतर वेतनमान की सेवा संवर्ग में जाने के लिए प्रतियोगिता परीक्षा में भाग लेने हेतु अधिकतम आयु सीमा पाँच वर्ष की छूट जाएगी, जिन्होंने नियमित रूप से सेवा में न्यूनतम तीन वर्ष की अवधि पूरी कर ली हो। ठीक है, आगे है फ्रेंड्स कि आपका सभी वर्ग के लिए दिव्यांगता के आधार पर अधिकतम आयु सीमा दस वर्ष छूट दिया जाएगी, दी जाएगी। राज्य के बाहर दिव्यांग अभ्यर्थियों गणना अनारक्षित श्रेणी में की जाएगी, यानी कि जो अपना राज्य का है उन्हीं को आपका छूट दी जाएगी फ्रेंड्स। दिव्यांग रहेंगे उनके दस वर्षों के लिए, बाकी जो अदर स्टेट के होंगे उनके लिए नहीं दिया जाएगा, उनको जनरल, जनरल का जो है वही इस तरह से ट्रीट किया जाएगा। असैनिक पदों पर नियुक्ति तो भूतपूर्व सैनिक को अधिकतम आयु सीमा में तीन वर्ष तथा प्रतिरक्षा सेवा में बिताई गई सेवा अवधि के योग के समतुल्य रियायत, रियायत दी जाएगी, बशर्ते उनकी वास्तविक उम्र कट ऑफ तिथि संतावन वर्ष से अधिक नहीं हो जाएगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो समझ गए होंगे। अभ्यर्थियों की उम्र गणना मैट्रिक अथवा समकक्ष परीक्षा के प्रमाण पत्र अंकित जन्म तिथि के पे आधार पर आपकी की जाएगी। ठीक है, यानी आपकी उम्र की जो गणना की जाएगी मैट्रिक के मैट्रिक के सर्टिफिकेट के अनुसार। आगे है फ्रेंड्स आपका शारीरिक अभ्यर्थी का शारीरिक मानदंड में देखिए दिया हुआ है, ऊंचा ऊंचाई, सीना और वजन के लिए कोई अंक दिए नहीं होगा। आपका ऊंचाई अगर अधिक है तो ऐसा नहीं कि आपको ज़्यादा अंक मिले, सीना के लिए नहीं दिया जाएगा, वजन के लिए भी नहीं दिया, परंतु विहित अर्हता पूरी नहीं करने पर अभ्यर्थी असफल। यानी इसमें हाइट कितना खोज रहा है फ्रेंड्स। अब देखिए शारीरिक मापदंड क्या रहने वाला है, तो जनरल कैटेगरी का है, पिछड़ा वर्ग के पुरुष के लिए न्यूनतम एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर उनकी हाइट होनी चाहिए। ठीक है, अनारक्षित एवं पिछड़ा वर्ग के पुरुष के लिए, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के पुरुष के लिए न्यूनतम 160 सेंटीमीटर होना चाहिए और अनुसूचित एवं जन अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के पुरुषों वर्ग के लिए न्यूनतम कितना 160 सेंटीमीटर होना चाहिए। सभी वर्गों के महिलाओं के लिए न्यूनतम एक सौ पचपन सेंटीमीटर होना चाहिए, यानी कि जो महिला है उनका फ्रेंड्स कितना होना होगा हाइट, तो एक पचपन होना चाहिए, तभी वो योग्य होंगे। आगे सीना में है फ्रेंड्स आपका वही है आपका है अनारक्षित समान पिछड़ा वर्ग के लिए बिना फुलाई इक्यासी और फुला करके पाँच सेंटीमीटर फुलाना यानी छियासी होगा। फुलाने के बाद सीना का माप में कम से कम पाँच सेंटीमीटर अंतर होना चाहिए है फ्रेंड्स, उतना तभी आपको सिलेक्ट होगा। अत्यंत पिछड़ा वर्ग का भी वही हो गया फ्रेंड्स, पाँच इतना हो गया। अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति पुरुषों के लिए देखिए आपका न्यूनतम है आपका सेवेंटी नाइन और आप फुला करके कितना है चौरासी है। ठीक है, इनको थोड़ा सा ग्रेस दिया गया है। इसके बाद हमें फ्रेंड्स महिलाओं के लिए आपका आपका ये सीना की मापी नहीं होगी।
वजन सभी वर्गों के महिला उम्मीदवार के लिए न्यूनतम, महिला उम्मीदवार के लिए 48 किलोग्राम होना आवश्यक है। जो 48 से नीचे है फ्रेंड्स उनको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। दिव्यांग के लिए मानदंड यहाँ पर दिया हुआ है फ्रेंड्स, ठीक है। किन्नर के लिए यहाँ दिया। नियुक्ति प्रक्रिया में देखिए कैसे कैसे, इसके बारे में थोड़ा देख लें। प्रथम चरण में क्या होगा, लिखित परीक्षा होगा। आवेदन के संग्रहण के उपरांत आवेदन की समीक्षा की जाएगी। जिन अभ्यर्थियों का आवेदन सही पाए जाएंगे उनके लिए लिखित परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। लिखित परीक्षा का स्तर बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की दसवीं कक्षा मैट्रिक अथवा समकक्ष स्तर का होगा, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पर स्पष्ट लिख दिया गया है फ्रेंड्स, vacancy टेन प्लस टू पे है, लेकिन इसमें जो क्वेश्चन पूछा जाएगा उसका जो लेवल रहेगा, जो कुछ दिन पहले इसमें सुधार किया गया, पहले टेन प्लस टू के स्तर से पूछा जाता था, लेकिन अभी सुधार कर कर करके अब फ्रेंड्स अभी जो भी प्रश्न रहेगा वो दसवीं कक्षा यानी मैट्रिक के समकक्ष होगा। लिखित परीक्षा सौ अंकों की होगी, ठीक है, सौ अंकों की आपकी लिखित परीक्षा होगी। प्रश्न पत्र दो घंटे के एक एक प्रश्न में कुल सौ वस्तुनिष्ठ होंगे, जिसमें प्रत्येक सही उत्तर के लिए एक अंक दिया है। सौ प्रश्न होंगे फ्रेंड्स, सौ नंबर के होंगे। उसके बाद में आपका है यहाँ पर O M R sheet, negative के बारे में कहीं जिक्र नहीं किया हुआ है, यानी कि ये इसका भी जो है ओ एम आर सीट पर होगा फ्रेंड्स, यानी कि ऑनलाइन आपको नहीं होगा, ऑफलाइन ही एग्जाम होगा। ओ एम आर उत्तर पुस्तिका दो प्रतियों में होगी, जिसमें एक प्रति अदृश्य कार्बन के रूप में केंद्रीय चयन पार्षद अंतिम चयन सूची प्रकाशित होने के पश्चात एक वर्ष तक सुरक्षित रखी जाएगी। लिखित परीक्षा में अभ्यर्थियों ओ एम आर आधारित उत्तर पुस्तिका पर वांछित सूचनाओं, ये रोल नंबर वगैरह सब भरने के लिए ओ एम आर सीट पर ही आपको आंसर देना है। ये दृष्टिहीन है, कम दृष्टि दिव्यांग के लिए है। पाठ्यक्रम के लिए देखा जाए फ्रेंड्स तो आपका सिलेबस के बारे में, तो लिखित परीक्षा का स्तर बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के दसवीं कक्षा अथवा मैट्रिक के समकक्ष स्तर का होगा। ये मैं पहले भी क्लियर कर, अब जो भी bihar police की बहाली आएगी फ्रेंड्स उसका जो क्वेश्चन का लेवल रहेगा वो दसवीं कक्षा के समकक्ष ही रहेगा। लिखित परीक्षा में आपका हिंदी, अंग्रेजी, गणित, सामाजिक विज्ञान में आपका इतिहास, भूगोल, नागरिक शास्त्र, अर्थशास्त्र, विज्ञान में भौतिकी, रसायन शास्त्र, प्राण विज्ञान, वनस्पति, सामान्य ज्ञान एवं समसामयिक मामले से संबंधित प्रश्न होंगे। यानी जो सिलेबस bihar police का है फ्रेंड्स वही आपका इसमें भी है। उत्पाद वाला में जो भी नया vacancy है उसमें भी आपका हिंदी से दस क्वेश्चन, अंग्रेजी दस क्वेश्चन, गणित से दस क्वेश्चन, बाकी सामाजिक विज्ञान से यानी जीके जी सब मिला करके आपका सेवेंटी क्वेश्चन, सत्तर क्वेश्चन रहता है। और बाकी सब नियम वही है फ्रेंड्स। आपका लिखित परीक्षा में तीस प्रतिशत कम से कम मतलब कि मिनिमम ही क्वालिफाई के लिए रखा गया है वाले अभ्यर्थी को शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए असफल घोषित, यानी तीस से कम अंक लाइएगा तो आपको इसका नहीं होगा, ठीक है फ्रेंड्स। आगे है लिखित परीक्षा अंतिम मेधा सूची का आधार नहीं, इसमें भी वही है फ्रेंड्स, आपका जो रिटेन होगा वो आपका मेधा उससे कोई लेना देना नहीं है। लिखित परीक्षा केवल शारीरिक योग्यता परीक्षा के लिए अर्ह होता है, यानी कि आपका जो मेरिट बनेगा फ्रेंड्स वो बनेगा आपका जो शारीरिक योग्यता परीक्षा होगा उसके लिए। आप लिखित परीक्षा सिर्फ क्वालिफाई करिएगा किसके लिए, तो शारीरिक योग्यता के लिए, उसके बाद फिर बनेगा। लिखित परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर यथासंभव विज्ञप्ति रिक्तियों के आरक्षण कोटि वर्ग पाँच गुना रिजल्ट इसमें भी दिया जाएगा।
उस सभी को शारीरिक दक्षता योग्यता परीक्षा हेतु किया जाएगा, यानी कि पाँच गुना रिजल्ट देगा, यानी तीन सौ पैंसठ था वैकेंसी फ्रेंड्स, तो इसका पाँच गुना रिजल्ट दिया जाएगा, फिर सभी को आपका पीटी के लिए बुलाया जाएगा। लिखित परीक्षा के आधार पर चयनित अभ्यर्थियों को शारीरिक योग्यता परीक्षा में सम्मिलित होना एवं सफल होना अनिवार्य होगा। शारीरिक योग्यता के न्यूनतम निर्धारित मानदंड में दिव्यांग अभ्यर्थी को छोड़कर अन्य अभ्यर्थियों के लिए कोई छूट अनुमान्य नहीं होगा। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड, पहला तो आपका लिखित परीक्षा, जिस तरह से आपका बिहार पुलिस का फायरमैन का जो प्रोसेस है उसी तरह से इसका भी है। द्वितीय चरण में शारीरिक योग्यता में होगा, शारीरिक योग्यता परीक्षा का कुल सौ अंक, इसमें द्वितीय चरण सौ अंक का आपका शारीरिक पीटी एग्जाम होगा। उसमें फिर वही आपका है कैटेगरी फ्रेंड्स, वही आती है कि आपका दौड़ में पचास अंक का रहेगा फ्रेंड्स, पाँच मिनट में से कम में करिए में करिएगा तो पचास अंक मिलेगा, पाँच मिनट से बीस सेकेंड तो चालीस अंक मिलेगा, पाँच मिनट बीस सेकेंड से इससे अधिक करेगा तो तीस अंक, इसी तरह से है। पाँच मिनट चालीस सेकेंड से अधिक यानी छः मिनट तक है तो मात्र बीस अंक हो मिलेगा। ठीक है, बाकी सब वही है फ्रेंड्स। ये आपका दौड़ हो गया फ्रेंड्स। उसके बाद में है आ, सभी कोटि महिलाओं के लिए आपका दौड़ भी वही होगा फ्रेंड्स, एक किलोमीटर के। इसमें आपका दौड़ था जो कितना था फ्रेंड्स, वही आपका वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर है और छः मिनट में करना है। महिला के लिए फिर वही रहेगा आपका एक किलोमीटर का दौड़ रहेगा, उनका पाँच मिनट के आपका समय उनको दिया जाएगा। बाकी सब वही है फ्रेंड्स, किस तरह से आप जितना कम समय में करिए उतना आपको बेनिफिट होगा। हो गया आप, आपका दौड़ हो गया फ्रेंड्स। उसके बाद में आपका गोला फेंक रहेगा फ्रेंड्स, ये भी पच्चीस अंक का रहेगा, गोला फेंकने के लिए रहेगा। ज़्यादा फेंकिएगा तो ज़्यादा अंक मिलेगा, कम फेंकिएगा तो कम अंक मिलेगा। हो गया गोला फेंक फ्रेंड्स। उसके बाद में है आपका ऊंची कूद, फिर आपका हाई जंप हो गया। हाई जंप में भी आपका पच्चीस नंबर का रहेगा, गोला फेंक में पच्चीस नंबर का रहेगा। पचास नंबर का आपका दौड़ हो गया, पच्चीस नंबर का ऊंची कूद हो गया फ्रेंड्स, और पच्चीस नंबर का आपका हो गया गोला फेंक। टोटल सौ मार्क्स आपका फिजिकल का हो गया। ठीक है, तो आप देखिए इसके बारे में सिलेबस भी मेधा सूची की अनुशंसा क्या है फ्रेंड्स आपका। देखिए यहाँ पर थोड़ा सा मेधा सूची चयन की अनुशंसा, मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंधन विभाग में मद्य निषेध सिपाही के पद पर नियुक्ति हेतु चयन, मेधा सूची शारीरिक दक्षता परीक्षा के अधीन तीनों स्पर्धा यथा दौड़, ऊंची कूद, गोला फेंक में अभ्यर्थियों द्वारा प्राप्त कुल अंक के आधार पर तैयार की जाएगी। यानी गोला फेंक शारीरिक दक्षता के अनुसार पर ही मेधा सूची बनेगा, जिस तरह से बिहार पुलिस में आपका बनता था। ठीक फ्रेंड्स, तो मेरे ख्याल से आप अब समझ गए होंगे। अब सीट देख लेते हैं किस तरह से डिवाइड किया हुआ है। तो जनरल के लिए फ्रेंड्स आपका पदों की कुल संख्या कितना है, तो आपका एक सौ छब्बीस पद है। ठीक है, उसके तरह से आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए उनतीस है, अनुसूचित जाति के लिए है अट्ठासी पद है, अनुसूचित जनजाति के लिए छः पद है, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए बिरासी है, पिछड़ा वर्ग के लिए आपका इक्कीस है, और पिछड़ा वर्ग महिला, पिछड़ा वर्ग के लिए इतना है फ्रेंड्स, पिछड़ा वर्ग वर्गों की महिला के लिए आपका तेरह है। पैंतीस प्रतिशत क्षैतिज आरक्षण के फलस्वरूप महिलाओं के लिए न्यूनतम पदों की संख्या कुल इस तरह से है। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए आरक्षण के तहत में आपका इकतालीस जनरल में हो गया महिला का, उसी तरह से आपका हो गया आर्थिक रूप से कमजोर वाले के नौ हो गया, अनुसूचित जाति के लिए सत्रह हो गया, और फिर आपका ये अनुसूचित जनजाति के लिए एक हो गया, पिछड़ा वर्ग के लिए आपका बीस हो गया, और पिछड़ा वर्ग के महिला इसमें फ्रेंड्स आपका पैंतीस पर आरक्षण में इसके नहीं है फ्रेंड्स, यहीं तक है। उसके बाद में है बैकलॉग की पदों की संख्या है, ठीक है, ये बैकलॉग की यहाँ पर दिया हुआ है। तो ये देखिए आपका तीन सौ पैंसठ सीटों पे बहाली आई हुई है फ्रेंड्स, आप लोग इसे भर सकते हैं, इंटर होना चाहिए। अब इसके बारे में मेरे ख्याल से सभी जानकारी मिल गई होगी फ्रेंड्स। महिलाओं के लिए क्या प्रावधान है ये सब यहाँ पर डिटेल दिया हुआ है, तो आप लोग उन्नीस तारीख से ये इसको अप्लाई कर सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। आपका ये बाकी दिया हुआ है। आवेदन भरने के बारे में देखिए यहाँ पर दिया हुआ है क्या, हाँ मध्य से यहाँ पर देख लेते हैं नियुक्ति यहाँ पर से देखिए फ्रेंड ऑनलाइन आवेदन मध्य से सिपाही के पदों पर चयन हेतु ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की पद्धति अपनाई गई है। ऑनलाइन फॉर्म भरा जाएगा। दिनांक उन्नीस दो उन्नीस बारह दो हज़ार इक्कीस में ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की प्रक्रिया आरंभ की जाएगी। विहित पद्धति एवं प्रक्रिया के संबंध में वेबसाइट आपका यहाँ पर दिया हुआ है। यहाँ प्रोविजन डिपार्टमेंट के टैब पर विस्तार से बताया गया है। उन्नीस तारीख से आप यहाँ पर आप आपको फॉर्म भर सकते हैं। बिहार राज्य सरकार के मूल निवासी अत्यंत, अब यहाँ पर है फ्रेंड्स आपका बिहार राज्य के मूल निवासी अत्यंत पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग एवं आरक्षित पुरुष पुरुष अभ्यर्थी एवं राज्य के बाहर के अभ्यर्थी चाहे वे किसी भी कोटि वर्ग के के महिला पुरुष हो के लिए ऑनलाइन आवेदन पत्र होगा। और सभी के लिए देखिए आपका छः सौ पचहत्तर रुपया का फी लगेगा, ठीक है फ्रेंड्स। आपका कह रहा है कि अत्यंत पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग, अनारक्षित के पुरुष अभ्यर्थी एवं राज्य बाहर के अभ्यर्थी जो भी कोटि का हो छः सौ पचहत्तर रुपया का आपको फॉर्म भरने में लगेगा। बिहार राज्य के मूल निवासी जाति अनुसूचित जनजाति के मूल निवासी सभी वर्ग के कोटि के लिए इनके लिए आपका एक सौ अस्सी रुपया लगेगा, ठीक है। सभी वर्ग के दिव्यांग अभ्यर्थियों के लिए एक सौ अस्सी रुपया लगेगा, ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर दिया हुआ है। उसके बाद में है आपका उपरोक्त राशि अतिरिक्त केंद्रीय चयन पर संबंधित अभ्यर्थियों से कोई राशि नहीं लेगी, किंतु नेट बैंकिंग या क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या फॉर्म आपको किस तरह से पेमेंट करना वहाँ पर पता चल जाएगा फॉर्म भरने से। ऑनलाइन आवेदन पत्र के लिए आवश्यक निर्देश यहाँ दिया हुआ। ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने के लिए वेबसाइट पर आवश्यक निर्देश उपलब्ध है। अभ्यर्थियों के लिए सलाह दी जाती है आवेदन पत्र भरने के पूर्व सभी दिशा निर्देश को भली भांति अध्ययन कर ले तथा आवेदन भरने के क्रम में सभी सूचनाएं सही सही करें। यदि कोई सूचना झूठी या गलत पाई जाएगी तो आवेदन पत्र रद्द करने के साथ साथ यह आवश्यक कानूनी कार्रवाई भी की जाएगी, ठीक है फ्रेंड्स। ऑनलाइन आवेदन भरने के लिए आपका ये आपका दिया हुआ है, इसका लिंक दिया हुआ है। बाकी इसमें बाकी डिटेल यहाँ पर दिया हुआ है फ्रेंड्स कि किस तरह से आपका भरना है आवेदन, क्या क्या आपको ज़रूरत पड़ेगा, ठीक है, फोटो की ज़रूरत पड़ेगा, क्या क्या पड़ेगा फ्रेंड्स। तो, तो जब फॉर्म भराएगा वहाँ पर आपको डिटेल देगा, नहीं तो ये पीडीएफ में अपने वेबसाइट पे डाल देता हूँ, वहाँ पर आप इसको आराम से पूरा डिटेल में पढ़ लीजिएगा, ठीक है फ्रेंड्स।
तो आप समझ गए होंगे फ्रेंड्स कि ये जो vacancy आई हुई है तीन सौ पैंसठ पदों के लिए, तो ये आपका 19 तारीख से इसका ऑनलाइन हो रहा है फ्रेंड्स। तो ऑनलाइन आप लोग करें और अच्छा है फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा डिपार्टमेंट भी है, इसमें आपका ऊपरी कमाई भी होता है। तो मध्य कहाँ से निकला, उत्पाद एवं मध्य सॉरी उत्पाद एवं निबंधन विभाग में मद्य निषेध सिपाही, ठीक है फ्रेंड्स, इसके लिए तीन सौ पैंसठ पदों पे ये आपकी नियुक्ति आई हुई है। तो इसको आप लोग 19 तारीख से फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा हो फ्रेंड्स, सही जानकारी मिले तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद।